देखिए अगर प्रदानमंत्री मोदित जी का बुल्डोजर वाला अटिटूट नहीं बदलता तो हमें भी अपनी तरीके से संगर्ष करना पड़ेगा। प्रदानमंत्री कहते एक चीजे करते कुछ और कल कहा था सहमती का और आज जो अध्यक्षकार पद है वो भी वो देने के लिए तैयार नहीं तो अगर पहले जैसा ही अहंकार बरकरार रहेगा तो हमारा भी लोगतंत्रों को बचाने का और सदन की गरिमा को बचाने का देश जी उनको आगे हमने किया है लेकिन आप पता लगता नंबर्स तो है नहीं सर्क किस तरीके से आप लोग फिर आगे करेंगे क्या यह लड़ाई सिर्फ इस सिंबल के तोर पे है दिखाने के लिए लड़ाई देश को बताने की है कि विपक्ष जागरुक है विपक्ष स तरक है और जिस आशा के साथ देश वासियों ने विपक्ष को जिताया आशिवाद दिया उसी आशिवाद के साथ हम अपना करतव्य निभाएंगे और ये शर्तों पर लोग तर्त नहीं चलता है देखे इस प्रकार के बाते हम पिछले दस साल से सुनते आ रहे हैं सत्ता पक्ष कभी भी जिम्यवारी नहीं लेना चाता सत्ता पक्ष हमेशा विपक्ष पर उंगलिया उठाता है ये जब उनके 300 सांसत है तब भी ये था आज उनके 300 सांसत कम हो गए हैं तबी भी वही रवया है तो प्रदान मंत्री मोदी जी की नित्रत में भाजपा का रवया पहले जैसा ही है कल के भाशन में भी आपने सुना होगा प्रदान मंत्री मोदी जी ने दुनिया भर की बाते की लेकिन मनीपूर का जिकर नहीं क्या गर्म विबिन जगाओं पर जो पुल तूट रहे हैं सभी का जिकर नकारते हुए उन्होंने देश के वरतमान की जो सबसे बड़ी मुद्दे हैं समझ से हैं उनको नकारा है तो ये जो अहंकार का जो उनका स्वभाव है उसको हमें तोड़ना है देश वासियों ने हमें बल दिया है और इस अहंकार को हम आने वाले समय में और तोड़ी में